मारुति सुजुकी साल 2022 में नई कारों की लॉन्च की एक झड़ी लगाने वाली है और कंपनी ने इस झड़ी की शुरुआत नई जनरेशन मारुति ब्रेजा 2022, मारुति बलेनो 2022, मारुति अर्टिगा और 2022 मारुति XL छह मॉडल शामिल है। कंपनी लगातार फीचर्स के मामले में अपडेट हो रही है और इसी के चलते इन कारों में कई ऐसे फीचर्स हैं जिन्हें पहली बार किसी मारुति कार में देखा गया है। डॉट इन फीचर्स में 360 degree camera, wireless phone charging, ventilated front seats और छह एयरबैग जैसे फीचर्स शामिल हैं। अब मारुति अपनी नई flagship SUV Maruti Grand Vitara को भी लॉन्च करने वाली है, जो पुरानी एस क्रॉस को रिप्लेस करेगी। इस कार में भी कुछ ऐसे फीचर्स हैं जिन्हें पहली बार किसी मारुति कार में देखा जाएगा। डॉट एक पैनारोमिक सनरूफ, जहां नई मारुति ब्रेजा सनरूफ फीचर वाली पहली मारुति कार बन गई, वहीं grand vitara में कंपनी पहली बार पैनारोमिक सनरूफ का फीचर देने वाली है। हालांकि यह केवल माइल्ड हाइब्रिड लाइनअप के टॉप स्पेक अल्फा ट्रिम में ही मिलेगी। कंपनी इसे एसयूवी के स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वेरिएंट के साथ स्टैंडर्ड तौर पर पेश करेगी। डॉट दो डिजिटल ड्राइव डिस्प्ले, एक और फीचर जो पहली बार किसी मारुति कार को मिलने वाला है वह है डिजिटल ड्राइवर डिस्प्ले। 2022 grand vitara के मजबूत हाइब्रिड वेरिएंट जेटा प्लस और अल्फा प्लस में इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के लिए सात इंच का कलर डिस्प्ले दिया गया है, जो स्पीड और ओडोमीटर रीडिंग सहित कई महत्वपूर्ण जानकारियां प्रदान करेगा। डॉट तीन strong hybrid powertrain, Maruti Grand Vitara self charging hybrid, जिसे स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड के रूप में भी जाना जाता है, पावरट्रेन पेश करने के मारुति के पहले प्रयास को भी चिन्हित करती है। इसका इस्तेमाल एक डॉट पाँच लीटर तीन सिलेंडर पेट्रोल इंजन के साथ किया जाएगा, जो 80 बीएचपी की पावर और 141 एनएम का टॉर्क प्रदान करता है। डॉट इसके साथ लगी इलेक्ट्रिक मोटर की मदद से इसकी संयुक्त पावर 115 बीएचपी हो जाती है। मारुति के अनुसार एसयूवी का स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वर्जन 40% दूरी और 60% समय इलेक्ट्रिक या शून्य उत्सर्जन मोड में कवर कर सकता है। इस सेटअप के चलते कंपनी का दावा है कि यह एसयूवी सत्ताईस दशमलव नौ सात किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देगी।